हाई फ्रेंड अलेकुम आज हम आप लोगों को बेबी स्कुट बनाना बताएंगे थ्री लेयर्स इसकुट इस तरह से देखिए हमने थ्री लेयर में ये इसकुट को बनाया है और उपर लाश्टिक मैंने लगाई है इसी तरह से इसकी पूरी कटिंग और स्टिचिंग दोनों करिटा कर लिए ये इसको इसको सरह में ने ना करना ऐस तो इस तरह से मैं Ozkin करनाहिक साथ वाला इसकुड बनाया है इसी को स्टेप बाइश स्टेप मँखन बताएं जिस तरह से बनाना है तो इसको बनाने के लिए he Manane 3 piece लमबाई में कप्ड़ा कट कर लिया है 3 piece same size same lambaï same चोड़ाई मैंने रखी है 36 है 3 हैすकी इसकी पप्डे की मैंने लमबाई same रखी है तो इस तरह से मैंने 3 हैंकी लमबाई same रखी है और चोड़ाई देखिए 군star 5 इंच है 3 है इसकी साड़े 5.5 उसकोा उसकोड़ार 5ड मैं गटा सकती तो अंदर से कपड़ा कोके यह बाई, 23.9 इंच उर्फ कपड़ार 6.ाईबी ताна 3 खञँ से प साड़े इसका है 2 4 इंच इसकोड़ा 50 फिर्फ कंग अप इसके ये कपड़ा हमारा अंदर की साइड होता है वो वाला कपड़ा बाहर की साइड होता है तो इसको पहले हम साइड में रखेंगे और सिलाई हम यहां से शुरू करेंगे यह जो उपर वाला पार्ट हमें लगाना है इसकी पहले हम सिलाई शुरू करेंगे तो सबसे पहले हम कपड़े को इस तरह से रख लेंगे तीनो कपड़े को और पहले हम आपको बताते हैं कि क्या करना है देखिए एक साइड से हमें कपड़े को इस तरह से फोल्ड करना है और पूरी लंबाई में हमें सिलाई लगा लेनी है और ये हमारा कपड़ा डबल है ती इस तरह से बना लेंगे तो मेरा कपड़ा ये बन के तयार हो गया है तीनों पोने सेम तरीके से बनाया है एक साइड मैंने फोल्ड किया दूसरी साइड मैंने चुनट लगा दिया अब यह जो हमें अंदर की साइड कपड़ा लगाना है इसको हम हमने तीन पार्ट में इसकी भी कटिंग की है, देखिए, इस तरह से हमें इसमें जॉइंट करना होगा, तीनों में, तो किस तरह से इसे सिलाई करना है, वो भी आपको बताऊंगी पहले, तो पहले इसको आप समझ लेजिए, यह हमने कपड़े को खोल दिया है, और इसकी दोन इसको बंद कर देंगे, यह अंदर वाला पार्ट जो है, इसको पहले आप तीनों में यहां सिलाई लगा करके बंद कर देंगे, तो इस तरह से यह गोल बन जाएगा, तीनों पीस, फिर इसको हम हटा देंगे, फिर यह वाला जो कपड़ा है, जो हमने फ्रिल वनाया है, इस इसको भी हम गोल बना लेंगे, यानि कि हमारा अंदर वाला और उपर वाला दोनों पार्ट में हम बाहर से स्लाई लगा करके गोल बना लेंगे, यह टोटल हमारा छे पीस हो जाएगा, तो अब यह अंदर लगाने वाला पार्ट जो है, इसको हम लेंगे, इसको किस तरह से यह उन्दर लगाने वाला इनर जो हमारा है उसको हम अंदर से इसको रखेंगे इस तरह से, और जो हमारा एक्सट्रा यह कपड़ा थोड़ा लूज उपर वाला उसे हम चुनट दे करके अभी सिलाय के गाला करके दोनों धूर इस सीत articulated , टीनों से भी सुना में कर लेना है। तुह जेसे भी तर ाकूल समय के लिए मोटार ऐनोपन मुटार, टीनों योटा मानचेक काउस्ट करने के लिए ना वपद कलागा है। दूसे से इसके ताह रुपरह तुक्षा च्ढिए और two sides पुरी गॉलाई Lynn में एक से जोईंट कि पूरी में जए करलेंगे कि आपको समझ अगया ऑगा अगर ना समझ आया हो तो एक बार पिर से आपको दिखा देते हूं कि सब काई करना है देखिए यह उपर वाला पार्ट है इसको हमने इस तरह से कर लिया है यानि कि उपर वाला पार्ट हमने उस साइड कर दिया और इनर हमारा इस साइड है और यह नीचे वाले पार्ट को हमने यहां रखा है अब दोनों को हम एक साइड इस तरह से रखेंगे और दोनों म उसके साथ जॉइंट करेंगे देखिए इस तरह से जिस तरह से मैंने पकड़ के दिखाया है वीडियो में इस तरह से इसको पकड़ करके पूरे गोलाई में एक सिलाई लगा लेंगे तो देखिए हमने तीनों लेयर तयार कर ली है यानि कि हमारा घेर पूरी तरह से कर लिए की इस तरह से हमने कपडा कRe previously कट कर लिया है इसके अंदर हम 那ver awhile camera क लगाएंगे देखिए हमने इस फोड़ा सक मैं इस पकड़ को रखा है और इस imbalance लाश्टिक हमने ली है इसकी चोड़ाई लगबग एक इंच है और इसकी लंबाई भी हमें कट कर लेना है तो बच्चों की कमर के हिसाब से आप इसकी लंबाई कट कर सकती है तो देखी हमने 19 सिंच पे यहां इसको पकड़ लिया है इस तरह से फोल्ड करके एक बार देख ले मजबूत कर लेंगे और यह घ्यू हम बेल्ट की कटिंग की है इसकी बन्बाई भी आप बता दूंगी कि कितनी मैण लंबाई रखी है लेकिन एक साइड से इस तरह से जीलाई लगानी है और इसके बार इसे रहें हिता ज्युश्टिक को अंदर कर ड़स्ञं किहाँ पूरे अर चोराई, इसलिए रुकि उसको ढ़ने में करन करने में, हम गेर को थोड़ा थोड़ा चुनट और बढ़ा करके इसमें, जौइट कर लेंगे इसमें, तरह से अड जेस्ट कर लेंगे तो पहले हम बेल्ट को बना लेंगे देखिए मैंने बेल्ट को बना करके तयार कर लिया है अब इस बेल्ट को इसमें हमें जॉइंट कर लेना है तो जॉइंट करने के लिए पहले हम इस घेर को उल्टा कर लेंगे इस तरह से हमने उल्टा कर लिया है इसको इसकी उल्टी साइड करने के बाद ये जो बेल्ट है इसकी साइड हम लेंगे और इसकी साइड दोनों का जो जो जॉइंट है एक साथ पकड़ लेंगे और इस तरह से हम सिलाई लगाते जाएंगे पूरे गोलाई में अगर हमारा गेर थोड़ा सा जादा होगा तो हम चुनट देंगे जगा जगा और इसको सिलाई कर देंगे तो देखें मैंने इसकी सिलाई कर ली है ये ब्लैक कलर की वज़ासे वीडियो में साफ नहीं दिख रहा है लेकिन ये हमारा स्कुट बहुत इच्छा बन के तयार हुआ है इस तरह से मैंने 3 layer skirt बना करके पूरी तरह से complete कर लिया यह मैंने सफेज shirt के साथ इसको बनाया हुआ है तो उमीद है कि आज की हमारी यह skirt की वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो like करें, share करें हमारे चैनल को subscribe करना ना भूलें अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए Allah आफिज